नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन खत्म। पिछले सैंतीस दिनों से आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन मंगलवार को खत्म हो गया है। बता दें, सीएम हाउस घेराव कार्यक्रम से पहले ही पदाधिकारियों के साथ बैठक के बाद सहायक पुलिसकर्मियों ने आंदोलन वापस ली है। जानकारी के अनुसार सहायक पुलिसकर्मियों के धरने का मंगलवार को सैंतीसवां दिन था। इस बीच सीएम हाउस घेराव का कार्यक्रम था। इसकी जानकारी मिलते ही प्रतिनिधिमंडल को वार्ता करने के लिए समाहरणालय बुलाया गया। अधिकारियों में अपर सचिव A Dode, IG Akhilesh Jha, SSP Surendra Kumar Jha, city SP Saurabh और ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने वार्ता की। मौके पर मानदेय बढ़ाने, सेवा बहाल रखने और पुलिसकर्मियों की नौकरी में उम्र सीमा की छूट सहित आठ अन्य मांगों को पूरा करने का आश्वासन मिला। इसमें सीधी अस्थायी नियुक्ति को छोड़कर मानदेय बढ़ाने, 2022 तक सेवा बहाल रखने सहित अन्य मांगों पर चर्चा की गई। झारखंड में इंजीनियरिंग कॉलेज में नामांकन के लिए शुरू होगी काउंसलिंग प्रक्रिया। जेसीईसीईबी ने राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें, जेईई मेंस 2021 में सफल हुए अभ्यर्थी तीन नवंबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। बता दें, इसमें जनरल ओबीसी कैटेगरी के विद्यार्थी पाँच सौ रुपये और एससी एसटी छात्र दो सौ पचास रुपये देकर वेबसाइट से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पूरी कर सकेंगे। झारखंड के हज यात्रियों के लिए आवेदन शुरू। हज 2022 में जाने वाले हज यात्रियों के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। एक नवंबर से 31 जनवरी तक हज यात्री आवेदन कर सकते हैं। यह जानकारी झारखंड राज्य हज समिति के अध्यक्ष डॉक्टर इरफान अंसारी ने कटरू स्थित हज हाउस में दी है। उन्होंने बताया कि हज यात्रियों के लिए कोलकाता से उड़ान भरने की व्यवस्था है। वे रांची एयरपोर्ट से उड़ान नहीं भर सकेंगे। जेपीएससी पीटी का रिजल्ट होगा रद्द। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा सोमवार को जारी चार सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट फिर विवादों में आ गया है। बता दें, इस बार सीरियल नंबर से लगभग तैंतीस विद्यार्थियों के चयन को लेकर विवाद की बात सामने आ रही है। मंगलवार को अभ्यर्थियों सहित कई छात्र संगठनों ने व्हाट्सएप पर रोल नंबर वायरल भी किए। ट्वीट करके परीक्षा की विश्वसनीयता पर सवाल उठाया और इसकी जांच कराने या फिर रद्द करने की मांग करने लगे। जानकारी के अनुसार आयोग द्वारा सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं की प्रारंभिक परीक्षा उन्नीस सितंबर 2021 को राज्य के 1102 केंद्रों पर ली गई थी। मैट्रिक इंटर परीक्षा अगले माह। राज्य में मैट्रिक इंटर की प्रथम चरण की परीक्षा दिसंबर में होगी। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी गई है। मैट्रिक की परीक्षा दो व इंटर की परीक्षा तीन दिन में संपन्न हो जाएगी। एक साथ दो विषय की परीक्षा ली जाएगी। बता दें, मैट्रिक की परीक्षा तीन व इंटर की परीक्षा छः पाली में समाप्त हो जाएंगी।
इस वर्ष मैट्रिक व इंटर की विशेष परीक्षा इस आधार पर ही ली गई थी। परीक्षा ओएमआर सीट पर होगी। एक विषय में 40 प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न एक एक अंक का होगा। वहीं एक विषय के लिए डेढ़ घंटा का समय दिया जाएगा। एक पाली गणित, विज्ञान, वहीं दूसरी पाली में हिंदी, अंग्रेजी एवं सामाजिक शास्त्र व अन्य विषय की परीक्षा एक साथ होगी। धनतेरस पर बाजार चमका, बारह सौ सत्ताईस करोड़ का हुआ कारोबार। डेढ़ वर्ष से कोरोना के कारण सुस्त पड़े बाजार को धनतेरस पर गति मिली है। बता दें, रांची सहित पूरे झारखंड में जमकर खरीदारी हुई। आम लोग त्योहारी उल्लास में नजर आए तो व्यापारी भी उत्साहित दिखे। एक अनुमान के मुताबिक झारखंड में लगभग बारह सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का कारोबार हुआ है। रांची में कारोबार का आंकड़ा तीन सौ अड़सठ करोड़ को पार कर गया है। वहीं सोना, चांदी, हीरे, दोपहिया, चार पहिया, इलेक्ट्रॉनिक, लैपटॉप, मोबाइल, फर्नीचर और प्रॉपर्टी बाजार में भी रौनक रही। जगमग हुआ मां छिन्नमस्तिका का दरबार। झारखंड के रामगढ़ जिला अंतर्गत रजरप्पा मंदिर को दीपावली और काली पूजा के उपलक्ष्य पर आकर्षक विद्युत सज्जा से सजाया गया है, जिस कारण मां छिन्नमस्तिके देवी का दरबार रंग बिरंगी लाइटों से जगमगा हो उठा है। बता दें, मंदिर परिसर दुधिया रोशनी से नहा रहा है। वहीं काली पूजा के मौके पर गुरुवार को देश भर के तांत्रिक साधक व श्रद्धालु का जुटान रजरप्पा मंदिर में होगा। पूरी रात मां छिन्नमस्तिके की पूजा होगी। हजारीबाग पुलिस को बड़ी सफलता, अमन साहू गैंग के पांच आरोपी गिरफ्तार। हजारीबाग पुलिस को बुधवार को दोहरी सफलता मिली है। बता दें, क्रिमिनल अमन साहू गिरोह के पांच सदस्य पुलिस के हत्थे चढ़ा। वहीं दूसरी ओर प्रतिबंधित भाकपा माओवादी रीजनल कमांडर कारू यादव दस्ता के एक नक्सली सुकर गांझू गिरफ्तार हुआ है। नक्सली सुकर गांझू को पुलिस ने चेन्नई के इन्नौर से गिरफ्तार किया है। बता दें, इस पर हजारीबाग जिले में आठ नक्सली मामले दर्ज हैं। इस बात की जानकारी एसपी मनोज रतन चौथे ने पत्रकारों को दी है। सरना झंडा उखाड़ने के विरोध में एनएच पचहत्तर जाम। लातेहार जिला अंतर्गत सदर प्रखंड के अम्बाझारन गांव में आदिवासी धार्मिक स्थल पर धुमकुड़िया भवन निर्माण में रोक टोक और सरना झंडा उखाड़ने के विरोध में बुधवार को आदिवासी पढ़ा समिति ने चक्का जाम किया। इस दौरान एनएच पचहत्तर मुख्य मार्ग घंटों जाम रहा। जाम स्थल पर आदिवासी महिला व पुरुष पारंपरिक तरीके के साथ ढोल नगाड़ा लेकर पहुंचे थे, जबकि महिलाएं अपने हाथों में हंसुआ और तीर धनुष लेकर नारेबाजी कर रहे थे। हालांकि सीओ के आश्वासन के बाद जाम हटाया गया। विकास के पैमाने पर झारखंड देश भर में तीसरा स्थान पर। बेंगलुरु स्थित think tank public affair centre द्वारा जारी पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2021 की सूची में विकास करने के मामले में झारखंड को देश भर में तीसरा स्थान दिया गया है। बता दें, गवर्नेंस परफॉर्मेंस कैटेगरी में झारखंड को 18 बड़े राज्यों में नौवां स्थान मिला है। इस वर्ष जारी इंडेक्स में राज्य सरकारों को विकास, पॉलिसी मेकिंग, कोविड के दौरान किए राहत कार्य का मापा गया है।
शिक्षक संगठनों का दिखा आक्रोश। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार सिंह द्वारा प्रदेश के सभी शिक्षक संगठनों के शिष्टमंडल की बैठक हुई। इसमें राष्ट्रीय शैक्षणिक महासंघ के प्रतिनिधिमंडल में संयोजक आशुतोष कुमार, सह संयोजक विजय बहादुर सिंह एवं प्रदेश मीडिया प्रभारी अरुण कुमार दास शामिल हुए। बैठक में कई बिंदुओं पर चर्चा की गई। शिक्षक संगठनों में कई बातों को लेकर आक्रोश रहा। उनका कहना था कि राज्य के सभी प्राथमिक शिक्षकों की सभी ग्रेडों में लंबित प्रोन्नति को छब्बीस आठ दो हज़ार इक्कीस के अनुरूप भूतलक्षी प्रभाव से देने की त्वरित कार्रवाई की जाए। पीएम के साथ वैक्सीनेशन को लेकर आयोजित वर्चुअल बैठक। टीकाकरण में पिछड़ने के कारणों को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वर्चुअल समीक्षा बैठक की गई। इसमें शामिल होने के लिए समाहरणालय परिसर में स्थित एनआईसी में उपायुक्त समेत कई अधिकारी निर्धारित समय से पहले पहुँच चुके थे। वैक्सीनेशन में पिछड़ने के कारणों की जानकारी देने के लिए पूरी तरह से डेटा तैयार रखा गया था। सभी अधिकारी काफ़ी चौकस थे, लेकिन गढ़वा व लातेहार उपायुक्त को अपनी बात रखने का मौका नहीं मिला। झारखंड के टीकाकरण में हो रही लापरवाही चिंताजनक। कोरोना से निपटने का सबसे बड़ा उपाय टीकाकरण है। विश्व स्वास्थ्य संगठन, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद से लेकर तमाम विशेषज्ञ मानते हैं कि आबादी को वायरस से प्रतिरक्षित कर ही कोरोना के विरुद्ध जंग जीती जा सकती है। इसके बावजूद झारखंड में कोरोना टीकाकरण में लापरवाही चिंताजनक है। बता दें, झारखंड कई राज्यों से टीकाकरण में पीछे है। राज्य के नौ जिले ऐसे हैं जहां टीकाकरण की रफ्तार धीमी है। झारखंड के सभी जिलों में हर घर दस्तक अभियान शुरू। कोरोना टीकाकरण को गति देने के लिए रांची जिले में पिछले माह से ही चल रहे जागरूकता अभियान के बाद अब राज्य के विभिन्न जिलों में टीकाकरण को गति देने के लिए मंगलवार से हर घर दस्तक अभियान शुरू किया गया है। इस अभियान में लोगों को कोरोना वैक्सीन के फायदे व इसके लेने की आवश्यकता के बारे में बताया जा रहा है। साथ ही जिन लोगों ने वैक्सीन की पहली या दूसरी डोज नहीं ली है, स्वास्थ्यकर्मी उनके घर पर जाकर उनसे टीका लेने का आग्रह कर रहे हैं। ऑटो के खिलाफ छठ के बाद चलेगा अभियान। रांची में ऑटो के खिलाफ अभियान शुरू किया जाएगा। छठ के बाद अभियान शुरू किया जा सकता है। बता दें, जिला प्रशासन की ओर से बनाए गए नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ऑटो जब्त किया जाएगा और परमिट भी रद्द कर दिया जाएगा। ऑटो जांच के लिए आरटीओ कार्यालय ने आदेश जारी कर दिया है और ट्रैफिक पुलिस को सख्ती के साथ जांच करने का निर्देश दिया गया है। रिजल्ट प्रकाशन की मांग को लेकर शिक्षकों का धरना जारी। ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में हाई स्कूल की 25 प्रतिशत सीटों पर सीधी नियुक्ति के लिए छह अनिवार्य विषयों के सफल अभ्यर्थियों का धरना बुधवार को पंद्रहवें दिन भी जारी रहा। अभ्यर्थियों का धरना प्रोजेक्ट भवन के समक्ष चल रहा है। अभ्यर्थियों ने कहा कि हम दीपावली और छठ जैसे त्यौहार के मौके पर भी धरना पर बैठने को मजबूर हैं। सरकार हमारी सुनने को तैयार नहीं है। उन्होंने कहा कि हम लोग धरना स्थल पर ही परिवार के साथ त्यौहार मना रहे हैं। शिक्षकों ने धरना स्थल पर ही रंगोली बनाकर अपनी मांग दोहराई। स्कूलों और कॉलेजों में अब एनसीसी के नए पाठ्यक्रम लागू होगा। झारखंड के स्कूलों और कॉलेजों में अब एनसीसी के नए पाठ्यक्रम लागू किए जाएंगे। इसके लिए राज्य सरकार की अनुमति प्राप्त हो चुकी है। बता दें, पाठ्यक्रम को चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम की नीति के तहत कोर्स में शामिल किया जाएगा। उक्त बातें बिहार झारखंड एनसीसी निदेशालय के अपर महानिदेशक मेजर जनरल एम इंद्रबालन ने करमटोली चौक के नज़दीक स्थित एनसीसी कैंपस में पत्रकारों को संबोधित करते हुए कही। धनबाद एयरपोर्ट के लिए 650 एकड़ जमीन चिन्हित। धनबाद में एयरपोर्ट के लिए भूमि का चयन कर लिया गया है। बलियापुर अंचल कार्यालय ने रिपोर्ट उपायुक्त को भेज दी गई है। दरभंगा में भारी भीड़ के बाद धनबाद में भी जल्द ही हवाई अड्डा का निर्माण किया जाएगा। बता दें, धनबाद एयरपोर्ट के लिए जमीन चिन्हित करने की कवायद भी तेज कर दी गई है। धनबाद के उपायुक्त संदीप सिंह ने बलियापुर अंचल अधिकारी राम प्रवेश से बलियापुर में चिन्हित की गई जमीन व उनका नक्शा भेजने का निर्देश दिया था। सीओ ने जिला मुख्यालय को दस्तावेज भेज दिए हैं। धन्यवाद।